हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel smart study 101 पर और मैं हूं दिव्या वर्मा। दोस्तों, आप लोगों को थंबनेल देखकर इतना तो पता चल ही गया होगा कि ये आज की वीडियो आप सभी के लिए कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इस वीडियो में M S second semester drawing and painting का questionpaper डिस्कस किया जाएगा और वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए इसी प्रकार की वीडियोस लाते रहते हैं। बाकी अगर आप लोगों ने अभी तक हमें टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप चैनल पर फॉलो ना किया हो तो जाकर कर लीजिए, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो वहीं पर सॉल्व किए जाएंगे। क्लियर हुआ इतना? तो चलिए फिर देखते हैं इसे questionpaper को। MA second semester और ये आपका पेपर है 2022-23 का। subject आपका है drawing and painting। Paper का Title क्या है? ये आपका First Paper है। First Paper का Title क्या है देखिए यहाँ पर, critical appreciation of art and introduction to research method, ये आपके पेपर का Title रहा। आगे देखिए पेपर की टाइमिंग कितनी दी हुई है, डेढ़ घंटे की, एक घंटे तीस मिनट। तो डेढ़ घंटे में आपको पूरा पेपर हल करना है और आपका जो पूर्णांक है वो है 75 नंबर का, 75 नंबर का पूर्णांक है। आगे देखिए यहाँ पर विद्यार्थियों के लिए इंस्ट्रक्शन दिए हुए हैं। जो आपका सेकंड नंबर का इंस्ट्रक्शन है इसे ध्यान से पढ़िए। प्रश्न पुस्तिका में 100 प्रश्न हैं। परीक्षार्थियों को 75 प्रश्नों को केवल दी गई ओ एम आर सीट पर हल करना है, प्रश्न पुस्तिका पर नहीं। सभी प्रश्नों के अंक समान हैं। तो साधारणतया आप इतना समझिए कि इस questionpaper में कितने क्वेश्चन हैं, 100 हैं, जिनमें से आपको हल करने हैं 75। 75 क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व करने हैं। कहाँ पर सॉल्व करने हैं तो ओ एम आर शीट पर। आपको questionpaper पर किसी प्रकार के निशान या फिर कुछ भी नहीं लिखना है, ये चीज़ें आपको नहीं करनी है। आगे देखिए, अब रहा आपका पहला प्रश्न। क्या कह रहा है पहला प्रश्न देखिए, कला समालोचना करने का तरीका है। कला समालोचना करने का तरीका है। ऑप्शन यहाँ पर कलाकार से बात करें, वर्णन करें, विश्लेषण करें, व्याख्या करें, मूल्यांकन करें, कथाकार का कथन लिखें, सॉरी कलाकार का कथन लिखें, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, वर्णन करें, विश्लेषण करें, व्याख्या करें और मूल्यांकन करें। फिर नेक्स्ट है सेकंड नंबर क्वेश्चन, कला की प्रकृति एवं मूल्य का अध्ययन या दर्शन है। यहाँ पर आपको फिल करना है, कला की प्रकृति एवं मूल्य का अध्ययन या दर्शन है। ऑप्शन यहाँ पर समालोचना, अभिव्यक्ति, मापदंड, सौंदर्य। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, सौंदर्य। अगर आपको hindi में कोई चीज़ें समझ में ना आए तो इधर इसका इंग्लिश वर्जन भी दिया हुआ है, आप इसे देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए इंग्लिश वर्जन इधर साइड में आपका अंग्रेजी में चीज़ें दी हुई हैं, तो इसे आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, फिर आगे देखिए अगला प्रश्न है 3 नंबर, क्या कह रहा है, कला को, और फिर यहाँ पर डॉटेड लाइनें हैं, भरना है आपको। करना कला के काम चित्र या मूर्ति का अध्ययन करने का व्यवस्थित ढंग है। कला को डैश करना कला के काम चित्र या मूर्ति का अध्ययन करने का व्यवस्थित ढंग है। ऑप्शन यहाँ पर महसूस, अनुभव, वर्णन, समालोचना। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option number D, समालोचना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन फोर नंबर क्या कह रहा है? डैश कलाकृति के साथ आपका व्यक्तिगत संवाद है। कलाकृति के साथ आपका व्यक्तिगत संवाद है। ऑप्शन है व्याख्या करना, सौंदर्य अनुभव करना, वास्तविक रुचि विश्लेषण करना। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, सौंदर्य अनुभव करना। फिर नेक्स्ट है फाइव नंबर क्वेश्चन, कोई भी कलाकृति आपको क्या वजह देती है डैश कि यह आपका व्यक्तिगत अनुभव होगा। ऑप्शन यहाँ पर भावना या भाव, अनुभव, मापदंड, वर्णन करना। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, अनुभव। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स नंबर क्या कह रहा है? व्यक्तिगत शैली से क्या तात्पर्य है? व्यक्तिगत शैली यानी कि इंडिविजुअल स्टाइल। ऑप्शन है इसके आपके द्वारा बनाया गया जिस पर दूसरे का प्रभाव थोड़ा या बिल्कुल ना हो। फिर अगला ऑप्शन है जो कुछ कला से संबंधित नहीं है, ऐसा जो इंटरनेट पर बना हो, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, आपके द्वारा बनाया गया जिस पर दूसरे का प्रभाव थोड़ा या बिल्कुल ना हो, इसे क्या कहते हैं? व्यक्तिगत शैली या फिर इंडिविजुअल स्टाइल जो आपकी खुद की हो। फिर अगला प्रश्न है सेवन नंबर, कला में सौंदर्य के कौन से तीन सिद्धांत हैं? कला में सौंदर्य के कौन से तीन सिद्धांत हैं? ऑप्शन यहाँ पर अच्छा बुरा बेहतर, निर्णय अनुमान निर्माण, अनुकरण आकारवाद भाववाद और उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option number C, अनुकरण आकारवाद और भाववाद। फिर नेक्स्ट आता है आठ नंबर प्रश्न, कला के काम को देखने का सबसे अच्छा तरीका डैश सौंदर्य सिद्धांतों के आधार पर है। कला के काम को देखने का सबसे अच्छा तरीका फिर डैश दिया हुआ है, सौंदर्य सिद्धांतों के आधार पर है। ऑप्शन है इसके अच्छी प्रणाली, आकारवाद, भाववाद, तीनों शाब्दिक गुण। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, तीनों, यानी कि अच्छी प्रणाली, आकारवाद, भाववाद और शाब्दिक गुण, ये तीनों सिद्धांत हैं। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, यहाँ पर डैश दिया हुआ है, कला की प्रकृति और मूल्य से संबंधित दर्शन की शाखा है। अभी आपको इसी प्रकार का पिछला क्वेश्चन सॉल्व कराया गया है। कला की प्रकृति और मूल्य से संबंधित दर्शन की शाखा है। ऑप्शन यहाँ पर औपचारिक गुण, सौंदर्य शास्त्र, अभिव्यक्ति, भाववाद। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी, सौंदर्य शास्त्र यानी कि एस्थेटिक्स। फिर नेक्स्ट है क्वेश्चन दस नंबर, आलोचना के किस चरण में समालोचक बताता है कि कला का काम कैसे और क्यों सफल है? कला का काम कैसे और क्यों सफल है, आलोचना के किस चरण में समालोचक बताता है, ये पूछा गया है। ऑप्शन है इसके औपचारिक गुण, शाब्दिक गुण, निर्णात्मक गुण और सौंदर्य शास्त्रीय गुण। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, निर्णात्मक गुण। फिर अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या ग्यारह नंबर, राजस्थानी चित्रकला का प्रथम वैज्ञानिक वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? राजस्थानी चित्रकला का प्रथम वैज्ञानिक वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? ऑप्शन है इसके W G Archer, doctor Fayaz Ali, Eric Dickinson, Anand Kumar Swami. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या डी, आनंद कुमार स्वामी। राजस्थानी चित्रकला का प्रथम वैज्ञानिक वर्गीकरण किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो आनंद कुमार स्वामी के द्वारा। फिर नेक्स्ट है, गीता कपूर कौन है? गीता कपूर कौन है? ऑप्शन है इसके प्रिंट मेकर, मूर्तिकार, इतिहासकार और आर्ट आलोचक यानी कला आलोचक और पेंटर। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, इतिहासकार और कला आलोचक। नेक्स्ट क्वेश्चन है तेरह number, when was it modernism essays on contemporary culture practice in India. ये पुस्तक है और इसके लेखक कौन है पूछा गया है। ऑप्शन यहाँ पर ए के स्वामी, गीता कपूर, केशव मलिक, ओसी गांगुली। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, गीता कपूर। ये पुस्तक किसकी है? गीता कपूर की। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर, क्या पूछ रहा है? भारतीय कला एवं संस्कृति में ईवी हैवल का क्या योगदान है? भारतीय कला एवं संस्कृति में ईवी हैवल का क्या योगदान है? ऑप्शन यहाँ पर बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट की स्थापना में प्रयास करना, संस्कृत नाटक का अनुवाद करना, राष्ट्रीय अभिलेखागार की स्थापना करना, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन संख्या A, Bengal school of art की स्थापना में प्रयास करना। जो बंगाल का आर्ट कॉलेज था उसकी स्थापना में ईवी हैवल का महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इस पॉइंट को अच्छे से ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, अर्नेस्ट विनफील्ड हैवल कौन थे? यानी कि ईवी हैवल कौन थे? यहाँ पर इनका पूरा नाम दिया हुआ है, तो इनका पूरा नाम भी आप लोग ध्यान रखिएगा। अर्नेस्ट विनफील्ड हैवल कौन थे? यूरोपीय पुनर्जागरण कलाकार, गायक, पेंटर, आर्ट इतिहासकार यानी कला इतिहासकार। तो ये कौन थे? ये थे आर्ट इतिहासकार यानी कि कला इतिहासकार थे। अगला प्रश्न आता है सोलह number, government college of art Calcutta अठारह सौ छियानवे से 1905 के प्रधानाचार्य कौन थे? Government college of art Calcutta के अठारह सौ छियानवे से टाइम भी यहाँ पर दिया हुआ है, अठारह सौ छियानवे से 1905 के प्रधानाचार्य कौन थे? ऑप्शन यहाँ पर Abanindranath Tagore, sorry Rabindranath Tagore, E V Havell, Nandlal Bose और अवनींद्रनाथ टैगोर। इसका राइट आंसर क्या रहेगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या बी, ईवी हैवेल। और मैं आप लोगों को एक महत्वपूर्ण चीज़ बताने जा रही हूँ जो शायद किसी ने ना बताई हो। एक चीज़ आप लोग देखिए यहाँ पर, जो आपका पहला प्रश्न था चौदह नंबर, इस ये प्रश्न आपका ईवी हैवेल से संबंधित है, ठीक है। फिर अगला प्रश्न है जो पंद्रह नंबर, ये भी आपका ईवी हैवेल से संबंधित है, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, ये भी आपका ईवी हैवेल से संबंधित है। तो इससे आपने क्या निष्कर्ष निकाला, जो आपका questionpaper है अगर उसमें आपको एक आध क्वेश्चन ना आ रहे हों तो एक दो क्वेश्चन ऊपर के और एक दो क्वेश्चन नीचे के देखिए, शायद आपको उसी में आंसर मिल जाए, ठीक है। ये चीज़ें आप लोग देखा करिए। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन जो है वो भी ईवी हैवेल से संबंधित है, फिर अगला है वो भी उन्हीं से, और फिर जो तीसरा है वो भी उन्हीं से। तो questionpaper जब आप, आपको मिलता है, जो क्वेश्चन आपको नहीं आते उनको आराम से छोड़ दीजिए, जितने आते हैं करते जाइए। ये चीज़ें आप लोग बाद में देखिए, क्योंकि ऐसा होता है, कई बार होता है। इसी questionpaper में अभी आप लोगों को आगे पता चलेगा कि तीन चार क्वेश्चन जो होते हैं वो एक ही जैसे होते हैं, एक ही जैसे तो नहीं कहेंगे, वो एक दूसरे से संबंधित होते हैं। तो इस चीज़ का आप लोग पेपर टाइम थोड़ा सा ख्याल करिएगा। जो ट्रिक मैंने आप लोगों को बताई है इस्तेमाल कीजिएगा, जहाँ तक आपके क्वेश्चन सही निकलेंगे। 98% या 90% आपके क्वेश्चन सही निकलेंगे। अगला प्रश्न है सत्रह number, the basis for artistic and industrial revival in India पुस्तक के लेखक कौन हैं? ऑप्शन यहाँ पर Keshav Mallick, E V Havell, O C Ganguly, Stella Kramrisch. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option B, E V Havell. देखिए ये भी प्रश्न आपका ईवी हैवेल से संबंधित है। फिर अगला प्रश्न आता है अट्ठारह number, a handbook of Indian art के लेखक कौन हैं? A handbook of Indian art के लेखक कौन हैं? ऑप्शन यहाँ पर Rabindranath Tagore, Raja Ravi Varma, E V Havell, Amrita Shergill. तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option C, E V Havell. अब देखिए यहाँ पर आपके पांच क्वेश्चन ऐसे थे जो ईवी हैवेल से ही संबंधित थे। फिर अगला प्रश्न उन्नीस नंबर, कला आलोचना से आप क्या समझते हैं? कला आलोचना से आप क्या समझते हैं? ऑप्शन यहाँ पर कलाकृति का विश्लेषण और मूल्यांकन, यह व्याख्यात्मक है। कलाकृति के किसी विशेष कार्य को समझने का प्रयास शामिल है, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। और ये जो उपरोक्त सभी वाला होता है ये भी अधिकतर आपका सही ही होता है, तो इस चीज़ का भी थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। फिर बीस नंबर क्वेश्चन है, कला आलोचना के चार प्रकार कौन से हैं? कला आलोचना के चार प्रकार कौन से हैं? ऑप्शन यहाँ पर परिभाषित, वर्णन, विश्लेषण, रिपोर्ट करना, वर्णन, विश्लेषण, व्याख्या, मूल्यांकन करना, मूल्यांकन, वर्णन, परिभाषित, रिपोर्ट करना, व्याख्या, मूल्यांकन, परिभाषित, विश्लेषण करना।
तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी, वर्णन, विश्लेषण, व्याख्या और मूल्यांकन करना। ध्यान रखिएगा। सारे प्रश्न आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि अगर कोई क्वेश्चन रिपीट हुआ तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। फिर इक्कीस नंबर क्वेश्चन डैश, मानव रचनात्मक कौशल व कल्पना की अभिव्यक्ति है। मानव रचनात्मक कौशल व कल्पना की अभिव्यक्ति है। ऑप्शन है दबाव, समोच्च, कला, प्रभुत्व। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, कला। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन बाईस नंबर, कला का दैनिक जीवन में क्या महत्व है? कला का दैनिक जीवन में क्या महत्व है? ऑप्शन यहाँ पर यह अभिव्यक्ति का एक रूप है, यह आत्म अभिव्यक्ति का एक रूप है, यह समाज को दर्शाता है, इसका उपयोग बाजार और विज्ञापन के लिए होता है, उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। फिर नेक्स्ट है तेईस नंबर प्रश्न, राजा रवि वर्मा की कृति को सर्वश्रेष्ठ रूप से वर्गीकृत किया जा सकता है। राजा रवि वर्मा की कृतियों को सर्वश्रेष्ठ रूप से वर्गीकृत किया जा सकता है। ऑप्शन है यूरोपियन अकादमिक कला एवं भारतीय संवेदनशीलता का मिश्रण, घनवाद, स्पैटलर पेंट और अमूर्त कला। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, यूरोपियन अकादमिक कला एवं भारतीय संवेदनशीलता का मिश्रण। नेक्स्ट है चौबीस नंबर प्रश्न, एक कला शैली जहां कलाकार एक चित्र को ठीक उसी प्रकार चित्रित करने की कोशिश करता है जैसा वास्तव में दिखाई देता है। तो कौन सी कला शैली है? देखिए यहाँ पर ऑप्शन है प्रभाववाद, बिंदुवाद, यथार्थवाद, अमूर्तवाद। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? यथार्थवाद, यानी जैसा सामने दिखाई दे रहा है सेम वैसे ही बनाना, और इंग्लिश में इसे कहते हैं रियलिज्म। फिर अगला प्रश्न है पच्चीस नंबर, जैक्सन पोलाक के चित्रों को किस श्रेणी में रखा गया है? ऑप्शन इसके यथार्थवाद, विचित्र, अतियथार्थ, छींटे पेंट, रंगों का छिड़काव या फिर स्प्लैटर पेंट। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, छींटे पेंट, रंगों का छिड़काव, और इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? स्प्लैटर पेंट। देखिए इंग्लिश में ध्यान रखिएगा और हिंदी में आपका कुछ भी लिख के आए, छींटे पेंट, रंगों का छिड़काव या फिर इसकी जगह पर कोई और ऑप्शन भी हो सकता है। इंग्लिश में आपको ध्यान रखना है जैक्सन पोलाक के चित्रों को किस श्रेणी में रखा गया है, तो स्प्लैटर पेंट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, क्या कह रहा है? कला प्रशंसा एक गुण है। कला प्रशंसा एक गुण है। ऑप्शन है इसके सभी महान कलाओं के गुणों की पहचान, कला आंदोलनों का ज्ञान, कला इतिहास, कला शैली या तकनीक का ज्ञान, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या डी, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न आता है सत्ताईस नंबर, एक कलाकार की जीवनी क्या है? एक कलाकार की जीवनी क्या है? ऑप्शन यहाँ पर कलाकार की कृतियाँ, कलाकार का जीवन व व्यक्तित्व, कलाकार का प्रारंभकर्ता के रूप में करियर, उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या डी, उपयुक्त सभी। जीवनी क्या होती है सभी जानते हैं। कलाकार ने अपना जीवन कैसे प्रारंभ किया, उसका जीवन, उसकी मृत्यु, उसका व्यक्तित्व कैसा रहा और उसकी कृतियां कौन-कौन सी हैं, ये सारी चीज़ें जीवनी के अंतर्गत आती हैं। तो आपका ऑप्शन संख्या डी सही होगा, उपयुक्त सभी। अगला आता है अट्ठाईस नंबर, किसी भी कलाकृति का आयाम, नाम और शीर्षक है। किसी भी कलाकृति का आयाम, नाम और शीर्षक है। ऑप्शन यहाँ पर विवरण, विश्लेषण, व्याख्या, निर्णय। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, विवरण। ध्यान रखिएगा, विवरण। फिर अगला प्रश्न है उनतीस नंबर, क्या कह रहा है? डैश कलात्मक गुणों के बारे में अभिव्यक्त करता है कि कोई सफल कृति है या नहीं। कलात्मक गुणों के बारे में अभिव्यक्त करता है कि कोई कृति सफल है या नहीं। ऑप्शन यहाँ पर विश्लेषण, निर्णय या मूल्यांकन, व्याख्या या फिर विवरण। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, निर्णय या फिर मूल्यांकन। और इसी प्रकार का प्रश्न अभी आप लोगों को एक और सॉल्व कराया गया है, तो इसीलिए मैं आप लोगों को बार-बार बता रही हूँ, जो क्वेश्चन नहीं आता है बिल्कुल आराम से उसे छोड़ दीजिए। जब आप सारे प्रश्नों को हल करेंगे तो एक आध क्वेश्चन आपको मिलेंगे जिसका आंसर आपको उसी questionpaper में मिलेगा। क्लियर हुआ इतना? अगला देखिए तीस नंबर प्रश्न, कला के कार्य के अर्थ या संदेशों के बारे में बात करती है या करता है। ऑप्शन यहाँ पर विवरण, व्याख्या, विश्लेषण, निर्णय। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, व्याख्या। अगला प्रश्न आता है इकतीस नंबर, किसी व्यवसाय या कला को सीखने वाला कुशल व्यक्ति कहलाता है। किसी व्यवसाय या कला को सीखने वाला कुशल व्यक्ति कहलाता है। ऑप्शन इसके एक प्रशिक्षु, एक श्रमिक, एक गुरु, एक अधिकर्मी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, एक प्रशिक्षु। और इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं? An apprentice. तो इंग्लिश और हिंदी दोनों में आप लोग ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बत्तीस नंबर, वीनस का जन्म किस पुनरुत्थान चित्रकार की कृति है? वीनस का जन्म, जन्म किस पुनरुत्थान कलाकार की कृति है? ऑप्शन यहाँ पर मसाचियो, फिलिप्पो लिपि, फ्रांसिस्का बोत्तिचिल्ली। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या डी, बोत्तिचिल्ली। वीनस का जन्म किसकी कलाकृति है? तो बोत्तिचिल्ली की। फिर तैंतीस नंबर प्रश्न, सित्तन वासल और बाघ जाने जाते हैं। सित्तन वासल और बाघ जाने जाते हैं। ऑप्शन यहाँ पर भित्ति चित्रों के लिए, मूर्ति कला के लिए, लघु चित्रों के लिए, सभी चित्रों के लिए। इसका राइट आंसर क्या रहेगा?
इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए, भित्ति चित्रों के लिए। सित्तनवासल और बाघ की गुफाएं भित्ति चित्रों के लिए जानी जाती हैं। यहाँ पर भित्ति चित्र बने हुए हैं और भित्ति चित्र क्या होते हैं? ऐसे चित्र जिनका निर्माण दीवारों पर किया जाता है। इंग्लिश में देखिए यहाँ पर दिया हुआ भी है, इंग्लिश में क्या दिया हुआ है? वॉल पेंटिंग्स, यानी कि जो चित्रकारी दीवार पर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन चौंतीस नंबर, भारतीय कला के छह अंगों की चर्चा किस विद्वान ने की? भारतीय कला के छह अंगों की चर्चा, षडंग यानी कि छह अंग, इसकी चर्चा किस विद्वान ने की? ऑप्शन यहाँ पर वात्स्यायन, यशोधर पंडित, कालिदास, महर्षि व्यास। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी, यशोधर पंडित। यशोधर पंडित ने की थी, ध्यान रखिएगा। अगला आता है पैंतीस नंबर प्रश्न, बसावन किसका दरबारी चित्रकार था? बसावन किसका दरबारी चित्रकार था? ऑप्शन है अकबर, हुमायूं, जहांगीर, शाहजहां। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन ए अकबर। फिर अगला प्रश्न आता है छत्तीस नंबर, और अगर आप लोग इस पीडीएफ को चाह रहे हो तो हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, वहां पर ये पेपर मैं आप लोगों को सेंड कर दूंगी। क्लियर हुआ? आधुनिक भारतीय चित्रकला में पक्षी के चित्रण के लिए कौन प्रसिद्ध है? आधुनिक भारतीय चित्रकला में पक्षी चित्रण के लिए कौन प्रसिद्ध है? ऑप्शन यहाँ पर मकबूल फिदा हुसैन, देवकी नंदन शर्मा, रणबीर सिंह बिष्ट, अवतार सिंह पंवार। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option B Devaki Nandan Sharma. ये पक्षी चित्रण के लिए जाने जाते हैं। अगला प्रश्न है सैंतीस नंबर, मातिस एक चित्रकार के अतिरिक्त थे। मातिस चित्रकार के अतिरिक्त और क्या थे? ऑप्शन है अभिनेता, मूर्तिकार, मेल्डोनियन वादक, संगीतकार। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी मूर्तिकार। मातिस चित्रकार भी थे और मूर्तिकार भी थे। फिर नेक्स्ट प्रश्न है अड़तीस नंबर, क्या कह रहा है? कला आलोचना में हमें जितना अधिक डैश होगा हम आलोचना में उतने ही बेहतर होंगे। ऑप्शन यहाँ पर क्षमता या फिर अनुभव, व्याख्या, विश्लेषण, महसूस करना। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, क्षमता या फिर अनुभव। जितना ज़्यादा आपको अनुभव होगा उतना ही आप लोग समालोचना के क्षेत्र में बेहतर बनेंगे। फिर नेक्स्ट है उनतालीस नंबर प्रश्न, डैश कला आलोचना का वह चरण है जिससे यह निर्धारित होता है कि किसी कलाकृति को कैसे डिजाइन या एक साथ रखा जाता है। फिर से पढ़ लेते हैं प्रश्न को, समझ में ना आया हो तो। कला आलोचना का वह चरण है जिससे यह निर्धारित होता है कि किसी कलाकृति को कैसे डिजाइन किया जाए या एक साथ रखा जाए। ऑप्शन यहाँ पर व्याख्या करना, विश्लेषण करना, समालोचना करना, मानदंड। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन संख्या आपका बी, विश्लेषण करना। फिर अगला प्रश्न आता है चालीस नंबर, रेस के घोड़ों, बैले नर्तकियों के चित्र बनाने वाला कलाकार। रेस के घोड़ों और बैले नर्तकियों, बैले एक डांस होता है, तो बैले डांसर के चित्र बनाने वाला कलाकार कौन है? रेनिया, माने, देगा, गोगा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, देगा। अगला प्रश्न है आपका इकतालीस नंबर, क्या कह रहा है? डैश करने में एक कलाकृति में एक संदेश खोजने का अर्थ निर्दिष्ट करना शामिल है। ऑप्शन है इसके व्याख्या, समालोचना, विश्लेषण, सौंदर्य। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, व्याख्या। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर, व्याख्या डैश विवेक पर निर्भर है, आपको किसी अन्य व्यक्ति से अलग दृष्टिकोण रखने से डरना नहीं चाहिए। ऑप्शन यहाँ पर दर्शक, आपका या आपके, निर्णय, शब्द। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या बी, आपका या फिर आपके। अब समझिए इस प्रश्न को। व्याख्या आपके विवेक पर निर्भर है, आपको किसी अन्य व्यक्ति से अलग दृष्टिकोण रखने से डरना नहीं चाहिए। जैसे दो व्याख्याएं हैं, दो व्यक्तियों को दी गई हैं, तो एक व्यक्ति अपने हिसाब से करेगा, अपने अकॉर्डिंग करेगा, दूसरा अपने अकॉर्डिंग करेगा। तो दूसरा किस प्रकार से कर रहा है, उसका दृष्टिकोण क्या है, उससे आपको डरना नहीं है। तो वही चीज़ यहाँ पर दी हुई है कि व्याख्या आपके विवेक पर निर्भर करती है कि किसी चीज़ की व्याख्या आप किस हिसाब से करेंगे, आप अपने दिमाग से करेंगे, दूसरा अपने दिमाग से करेगा। तो वही चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं। बाकी किसी प्रश्न में अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। क्लियर? अगला प्रश्न तैंतालीस नंबर, समाज के लिए कला का क्या महत्व है? समाज के लिए कला का क्या महत्व है? ऑप्शन यहाँ पर रचनात्मक अंतर्दृष्टि प्रदान करती है, बौद्धिक अंतर्दृष्टि प्रदान करती है, भावात्मक अंतर्दृष्टि प्रदान करती है, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। फिर अगला प्रश्न आता है चौवालीस नंबर, क्या कह रहा है? वह पहला साहित्यिक आलोचक कौन था जिसने कहा था कला वास्तविकता से बार बार दूर हो जाती है? ऑप्शन यहाँ पर प्लेटो, अरस्तु, हीगेल, होरेस। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A, Plato. ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आता है पैंतालीस नंबर, कला के लिए कला की अवधारणा किसने दी? कला के लिए कला की अवधारणा किसने दी? ऑप्शन यहाँ पर T S Eliot, Rabindranath Tagore, Walter Pater, Amrita Shergill. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A, T S Eliot. फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है छियालीस नंबर, आधुनिक कला समालोचना का जनक किसे माना जाता है? आधुनिक कला समालोचना का जनक किसे माना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर Heinrich Wölfflin, I A Richard, Plato, Walter Pater. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन संख्या ए, हेनरिक वोल्फलिन। ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आता है सैंतालीस नंबर, प्लेटो ने कहा था कि कला वास्तविक दुनिया का एक प्रतिबिंब है, क्योंकि ऑप्शन यहाँ पर कला केवल दुनिया के अतीत को दर्शाती है, कला वही वर्णन करती है जो दिखाई देता है, ना कि जो वास्तविक है। कला दुनिया के बारे में भ्रम फैलाती है, कला दुनिया को बढ़ा चढ़ाकर दिखाती है। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, कला वही वर्णन करती है जो दिखाई देता है, ना कि जो वास्तविक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन अड़तालीस नंबर, एक कला समा एक कला समीक्षक का उद्देश्य क्या होता है? एक कला समीक्षक का उद्देश्य क्या होता है? कलाकृतियों की व्यक्तिगत समीक्षा करना, आम जनता के लिए कला प्रदर्शनियों की समीक्षा करना, समाचार पत्रों, मैगजीन्स और आर्ट ब्लॉग में समीक्षा लिखना, उपयुक्त सभी। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। अगला प्रश्न है उनचास नंबर, रिसर्च में आर का क्या अर्थ है? रिसर्च में जो आपका रिसर्च वर्ड होता है, इसमें आर का क्या मतलब है, क्या मीन्स है? ऑप्शन यहाँ पर भूमिका, बरकरार रखना, भरोसा, गोल। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी, बरकरार रखना। आपको इंग्लिश में ध्यान रखना है रिटेन। फिर अगला प्रश्न है फिफ्टी नंबर क्या कह रहा है? शोध को मोटे तौर पर वर्गीकृत किया जा सकता है। ऑप्शन यहाँ पर fundamental applied research, primary fundamental research, fundamental artistic research, artistic fundamental research. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A, fundamental और अप्लाइड रिसर्च, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन इक्यावन नंबर, कला में प्राथमिक रिसर्च क्या है? कला में प्राथमिक रिसर्च क्या है? ऑप्शन यहाँ पर कोई कलाकृति, जर्नल्स, ऑटोबायोग्राफी, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, कोई कलाकृति। कला में प्राथमिक रिसर्च क्या है? कोई भी कलाकृति। नेक्स्ट है बावन नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? नए ज्ञान को व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत करना, करने का प्रयास के रूप में शोध को किसने परिभाषित किया? नए ज्ञान को व्यवस्थित ढंग से प्रस्तुत करने का प्रयास के रूप में शोध को किसने परिभाषित किया? ऑप्शन यहाँ पर Tom and Jerry, Redman and Morley, F W Taylor, Ross Taylor. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option B, Redman and Morley, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तिरपन नंबर क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से कौन सा शोध उद्देश्य है? निम्नलिखित में से कौन सा शोध उद्देश्य है? ऑप्शन यहाँ पर परिघटना से परिचित होना, चरों के बीच आकस्मिक संबंध की परिकल्पना का परीक्षण करना, किसी भी घटना की पुनरावृत्ति का निर्धारण करना, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, उपरोक्त सभी।
फिर अगला प्रश्न आता है आपका फिफ्टी फोर नंबर, चौवन नंबर, शोध में केस स्टडी पद्धति क्या है? शोध में केस स्टडी पद्धति क्या है? ऑप्शन यहाँ पर किसी विशेष विषय का गहन अध्ययन, किसी विषय का सामान्य अध्ययन, किसी लोकप्रिय विषय का अध्ययन, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, किसी विशेष विषय का गहन अध्ययन। ध्यान रखिएगा, केस स्टडी पद्धति क्या होती है? किसी विशेष विषय का गहन अध्ययन। फिर अगला है पचपन नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी केस स्टडी मेथड की विशेषताएं हैं? केस स्टडी मेथड की विशेषताएं पूछी हैं। ऑप्शन यहाँ पर या गुण की पहचान करती है, या असाधारण होती है, या वर्णात्मक और आगमनात्मक होती है, दोनों बी व सी। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option D, B व सी दोनों, या असाधारण होती है या वर्णात्मक और आगमनात्मक होती है, तो दोनों सही हैं। फिर अगला है फिफ्टी सिक्स नंबर, निम्नलिखित में से किस शोध पद्धति में नेचुरलिस्ट सेटिंग और मीनिंग देने वाली प्रक्रिया पर जोर दिया जाता है? किस शोध पद्धति में नेचुरलिस्ट सेटिंग और मीनिंग देने वाली प्रक्रिया पर जोर दिया जाता है? ऑप्शन यहाँ पर प्रयोगात्मक पद्धति, केस स्टडी पद्धति, कार्योत्तर या पूर्वव्यापी पद्धति, वर्णात्मक सर्वेक्षण पद्धति। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, केस स्टडी पद्धति। फिर अगला प्रश्न है फिफ्टी सेवन नंबर, अवशेषों को निम्नलिखित में से किस शोध पद्धति द्वारा विश्वसनीय माना जाता है? अवशेषों को निम्नलिखित में से किस शोध पद्धति द्वारा विश्वसनीय माना जाता है? ऑप्शन यहाँ पर प्रयोगात्मक, मात्रात्मक, ऐतिहासिक, वर्णात्मक। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, ऐतिहासिक यानी हिस्टोरिकल। फिर नेक्स्ट है यहाँ पर 58 नंबर, ऐतिहासिक शोध का सही क्रम में चयन कीजिए। ऐतिहासिक शोध का सही क्रम में चयन कीजिए। ऑप्शन यहाँ पर समस्या को अलग करना, स्रोत सामग्री एकत्र करना, स्रोत का मूल्यांकन करना, परिकल्पना तैयार करना, निष्कर्षों को रिपोर्ट कर उनकी व्याख्या करना। तो इसका सही क्रम क्या होगा ये पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है option C, first, second, third, फिर फोर्थ और फिफ्थ। यानी कि सबसे पहले रहेगा फर्स्ट वाला, समस्या को अलग करना, फिर रहेगा सेकंड वाला, स्रोत सामग्री अलग करना, एकत्र करना, फिर थर्ड वाला स्रोत का मूल्यांकन करना, और फोर्थ नंबर परिकल्पना तैयार करना, फिर फिफ्थ नंबर निष्कर्षों को रिपोर्ट कर उनकी व्याख्या करना। तो सारे यहाँ पर क्रम में ही दिए हैं, तो इस क्रम को ध्यान रखिएगा। यहाँ पर इस questionpaper में क्रम में दिए हैं और शायद आप में क्रम में ना आए। अगला प्रश्न है 59 नंबर, दृश्य कला में निम्नलिखित में से अनुसंधान की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? दृश्य कला में निम्नलिखित में से अनुसंधान की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? ऑप्शन यहाँ पर प्रयोगात्मक शोध पद्धति, गुणात्मक शोध पद्धति, केस स्टडी शोध पद्धति, अवलोकन शोध पद्धति। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी, गुणात्मक शोध पद्धति। ध्यान रखिएगा, दृश्य कला में अनुसंधान की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो गुणात्मक शोध पद्धति। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन साठ नंबर क्या कह रहा है, आपको अपनी प्रश्नावली की शुरुआत ऐसे प्रश्न से करनी चाहिए जो विषय के लिए अधिक, यहाँ पर डैश है, हो। अधिक क्या हो? ऑप्शन यहाँ पर प्रासंगिक, मजबूत, थकाऊ, भ्रामक। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए प्रासंगिक। ध्यान रखिएगा, प्रश्नावली की शुरुआत ऐसे प्रश्न से करनी चाहिए जो विषय के लिए अत्यधिक क्या हो, प्रासंगिक हो, रेलिवेंट हो। नेक्स्ट क्वेश्चन 61 नंबर, जब आप प्रकाशित सामग्रियों और विभिन्न सर्च इंजन पर खोज कर रहे हों तो यह है। ऑप्शन यहाँ पर literature review, literature search, internet surfing, surfing, दोनों ए और बी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A literature review, ध्यान रखिएगा। फिर नेक्स्ट है 62 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा लिटरेचर रिव्यू का तत्व नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा लिटरेचर रिव्यू का तत्व नहीं है? ऑप्शन यहाँ पर शीर्षक, भूमिका, निष्कर्ष, पत्र, पत्रकारिता। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए शीर्षक। फिर अगला प्रश्न देखिए 63 नंबर, शोध का उद्देश्य होता है। शोध का क्या उद्देश्य होता है? ऑप्शन यहाँ पर मौजूदा ज्ञान की समीक्षा या संश्लेषण करना, समस्या का समाधान प्रदान करना, मौजूदा समस्याओं का अन्वेषण कर नई परिघटना की व्याख्या करना, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। फिर नेक्स्ट है 64 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी अनुसंधान की विशेषताएं नहीं हैं? निम्नलिखित में से कौन सी अनुसंधान यानी कि रिसर्च की विशेषताएं नहीं हैं? ऑप्शन यहाँ पर व्यवस्थित, तार्किक, अनुभवजन्य, अव्यवस्थित। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन डी अव्यवस्थित। नेक्स्ट है 65 नंबर, यहाँ पर डैश दिया हुआ है, फिल करना है। एक प्रकार का गुणात्मक शोध है जिसमें प्रोजेक्ट के उद्देश्य उत्तरदाता को बताए जाते हैं या साक्षात्कार की प्रकृति को देखते हुए स्पष्ट होते हैं। ऑप्शन है इसके अप्रत्यक्ष सिद्धांत, प्रत्यक्ष सिद्धांत, फोकस समूह सिद्धांत, वर्णात्मक सिद्धांत। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी प्रत्यक्ष सिद्धांत। फिर नेक्स्ट है 66 नंबर क्वेश्चन, गुणात्मक शोध विदेशी और घरेलू बाजारों के बीच के अंतर को प्रकट करता है। विदेश गुणात्मक शोध विदेशी और घरेलू बाजारों के बीच अंतर को प्रकट करता है। ऑप्शन यहाँ पर सत्य, असत्य, दोनों ए और बी, उपरोक्त में से कोई नहीं। जो पंक्ति दी हुई है क्या यह सही है या फिर गलत है? उसका राइट आंसर ऑप्शन ए सत्य। यहाँ पर जो पंक्ति दी हुई है गुणात्मक शोध विदेशी और घरेलू बाजारों के बीच अंतर को प्रकट करता है, ये सत्य है। फिर नेक्स्ट है 67 नंबर, मांगी गई सूचनाओं के आधार पर शोध दो प्रकार के होते हैं जो इस प्रकार हैं। ऑप्शन यहाँ पर अन्वेषणात्मक अनुसंधान, वर्णात्मक अनुसंधान, गुणात्मक अनुसंधान और बुनियादी अनुसंधान। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन डी बुनियादी अनुसंधान। फिर नेक्स्ट है 68 नंबर प्रश्न, प्रश्नावली में साधारणतया इस्तेमाल होने वाले प्रश्नों के प्रकार हैं। प्रश्नावली में साधारणतया इस्तेमाल होने वाले प्रश्नों के प्रकार हैं। ऑप्शन है यहाँ पर हाँ नहीं वाले प्रश्न, सहमत असहमत, रैंक ऑर्डर स्केल, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option C, rank order scale. फिर नेक्स्ट है सिक्सटी नाइन नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से प्रश्नावली तैयार करने का प्रथम चरण कौन सा है? निम्नलिखित में से प्रश्नावली तैयार करने का प्रथम चरण कौन सा है? पहला चरण कौन सा है? ऑप्शन यहाँ पर प्रश्नावली का उद्देश्य बताना, स्वयं का परिचय देना, अनुमानित समय, मेल का उपयोग करना। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए, प्रश्नावली का उद्देश्य बताना। प्रश्नावली तैयार कर, करने का जो प्रथम चरण है, पहला चरण वो क्या है? प्रश्नावली का उद्देश्य बताना। फिर अगला है सत्तर नंबर प्रश्न, एक शोध योजना है डैश, एक शोध योजना है। ऑप्शन यहाँ पर यह विस्तृत होनी चाहिए, समीक्षा और टिप्पणियों के लिए अन्य को भी देना चाहिए, शोध अध्ययन के लिए तर्क निर्धारित करना, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी। अगला है सेवेंटी वन नंबर प्रश्न, शोध परियोजना के शोध का परिचय भूमिका भाग डैश। शोध परियोजना के शोध का परिचय भूमिका भाग, इसका ऑप्शन है पूर्व प्रासंगिक अध्ययन का अवलोकन देता है, अध्ययन के उद्देश्य की भूमिका रखता है, ए और बी दोनों, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी पूर्व प्रासंगिक अध्ययन का अवलोकन देता है, अध्ययन के उद्देश्य की भूमिका रखता है। नेक्स्ट है सेवेंटी टू नंबर, दो प्रकार के अनुसंधान डेटा में शामिल हैं। दो प्रकार के अनुसंधान डेटा में शामिल हैं। ऑप्शन यहाँ पर मान्यता प्राप्त और गैर मान्यता प्राप्त डेटा, संचरित और असंचरित डेटा, गुणात्मक और संख्यात्मक डेटा, व्यवस्थित और संसाधित डेटा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, गुणात्मक और संख्यात्मक data, qualitative and quantitative data. आप इंग्लिश में भी देख लिया करें यहाँ पर। अगला प्रश्न है सेवेंटी थ्री नंबर, जब डेटा मूल स्थान से प्राप्त किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? जब डेटा मूल स्थान से प्राप्त किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? माध्यमिक डेटा, प्राथमिक डेटा, माध्यमिक और प्राथमिक डेटा, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन बी, प्राथमिक डेटा। मूल स्थान से जब प्राप्त होगा तो उसे क्या कहेंगे? प्राथमिक डेटा। फिर अगला है सेवेंटी फोर नंबर प्रश्न, जब डेटा इकट्ठा कर और दूसरों के साथ संकलित किया जाता है तो वह क्या कहलाता है? जब डेटा इकट्ठा कर उसे दूसरों के साथ संकलित किया जाता है तो वह क्या कहलाता है? ऑप्शन है प्राथमिक डेटा, संख्यात्मक डेटा, माध्यमिक डेटा, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी, माध्यमिक डेटा, सेकेंडरी डेटा। नेक्स्ट है सेवेंटी फाइव नंबर, शोध की जानकारी को कहा जाता है। शोध की जानकारी को कहा जाता है। ऑप्शन यहाँ पर गुणात्मक, मात्रात्मक, दोनों ए और बी, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी, दोनों, यानी कि ए और बी दोनों सही हैं, गुणात्मक और मात्रात्मक दोनों सही हैं। फिर अगला प्रश्न है सेवेंटी सिक्स नंबर, प्राथमिक आंकड़े एकत्र करने की विधि कहलाती है। प्राथमिक आंकड़े एकत्र करने की विधि कहलाती है। ऑप्शन यहाँ पर प्रश्नावली और अनुसूची विधि, अवलोकन और साक्षात्कार विधि, ए और बी दोनों उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी प्रश्नावली और अनुसूची विधि, अवलोकन और साक्षात्कार विधि, ये प्राथमिक डेटा एकत्र करने की दोनों ही विधियां हैं, तो आपका ए और बी दोनों सही होगा। अगला प्रश्न है सतहत्तर नंबर, कला में मिमेसिस यानी नकल क्या है? कला में मिमेसिस या फिर नकल क्या है? ऑप्शन यहाँ पर एक उलटफेर, एक अनुकरण, पुनरुत्पादक, दोहराव। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी अनुकरण। ध्यान रखिएगा मिमेसिस क्या है? अनुकरण। अगला प्रश्न है 78 नंबर, दृश्य कला में अनुसंधान वीएआर एक मंच प्रदान करता है डैश हेतु। दृश्य कला में अनुसंधान वीएआर एक मंच प्रदान करता है डैश हेतु, यानी किसके लिए? ऑप्शन यहाँ पर ऐतिहासिक एवं सांस्कृतिक शोध, मनोवैज्ञानिक और वैचारिक, सौंदर्य शास्त्र, शिक्षा, उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। फिर नेक्स्ट है 79 नंबर प्रश्न, एक शोध पद्धति जो किसी एक उदाहरण या परिघटना का बारीकी से परीक्षण करती है डैश कहलाती है। एक शोध पद्धति जो किसी एक उदाहरण या परिघटना का बारीकी से परीक्षण करती है कहलाती है। और ये प्रश्न आप लोगों को इसी प्रकार का प्रश्न करवाया जा चुका है। ऑप्शन यहाँ पर केस स्टडी, क्रियात्मक शोध, रचनावाद, सामग्री विश्लेषण। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A case study. आप लोगों को बताया गया था केस स्टडी में क्या होता है, किसी परिघटना का बारीकी से परीक्षण किया जाता है। फिर अगला प्रश्न आता है 80 नंबर, फील्ड स्टडी संबंधित है। फील्ड स्टडी संबंधित है। ऑप्शन यहाँ पर चयनात्मक डेटा एकत्र करना, प्रयोगात्मक दृष्टिकोण, वास्तविक जीवन की परिस्थिति, बाह्य प्रयोगशाला अध्ययन करना। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी वास्तविक जीवन की परिस्थिति। फील्ड स्टडी संबंधित है वास्तविक जीवन की परिस्थिति से। नेक्स्ट है 81 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा आवश्यक गुण एक शोधकर्ता में होना चाहिए? कौन सा गुण शोधकर्ता में होना चाहिए? ऑप्शन यहाँ पर जेंडर, आयु, संसाधनों का निपटान और शिक्षा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी शिक्षा। शोधकर्ता को शिक्षित होना, एजुकेटेड होना बहुत जरूरी है और वो ओपन माइंडेड होना चाहिए, जिज्ञासु होना चाहिए, बुद्धिमान भी होना चाहिए और थोड़ा शांत स्वभाव का होना चाहिए। ये सारे गुण एक शोधकर्ता में होने चाहिए। फिर अगला है 82 नंबर प्रश्न, शोध रिपोर्ट का प्रथम पृष्ठ होता है। शोध रिपोर्ट का प्रथम पृष्ठ होता है। ऑप्शन यहाँ पर परिशिष्ट, शीर्षक पृष्ठ, अनुक्रमणिका और ग्रंथ सूची। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी शीर्षक पृष्ठ। शोध रिपोर्ट का जो पहला पृष्ठ होता है उसे क्या कहते हैं? शीर्षक पृष्ठ। अगर आपको हिंदी में थोड़ा समझ में ना आए तो आप क्या किया करें, जो इंग्लिश वर्जन है आप ये देखा करें। तो इंग्लिश वर्जन क्या है, बी टाइटल पेज। शोध रिपोर्ट आप लोग भी अभी तैयार करेंगे तो उसका जो पहला पेज है वो क्या बनाएंगे, टाइटल वाला, तो टाइटल पेज सही होगा। नेक्स्ट है, शोध रिपोर्ट का अंतिम पृष्ठ होता है। अभी पूछा था पहला पृष्ठ और अब पूछ रहा है अंतिम पृष्ठ। तो अंतिम पृष्ठ क्या होता है, ऑप्शन यहाँ पर परिशिष्ट, शीर्षक पृष्ठ, अनुक्रमणिका और ग्रंथ सूची। तो शीर्षक पृष्ठ तो बिल्कुल नहीं होगा क्योंकि ये होता है पहला। तो बचे आपके तीन, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए परिशिष्ट, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न आता है 84 नंबर, अनुसंधान पद्धति में व्याख्या की खोज महत्व है। अनुसंधान पद्धति में व्याख्या की खोज महत्व है। ऑप्शन यहाँ पर सांख्यिकी डेटा, अनुसंधान समस्या, अनुसंधान निष्कर्ष और अनुसंधान योजना। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी अनुसंधान निष्कर्ष। फिर नेक्स्ट है 85 नंबर प्रश्न, एक शोध कथन है। एक शोध कथन है। ऑप्शन यहाँ पर एक अवलोकन, एक तथ्य, एक दावा, जोर देकर कहना, एक चर्चा। इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी एक दावा या फिर जोर देकर कहना। नेक्स्ट है 86 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें रिपोर्टिंग का प्रारूप औपचारिक रूप से निर्धारित है? किसमें रिपोर्टिंग का प्रारूप औपचारिक रूप से निर्धारित है? ऑप्शन यहाँ पर डॉक्टरेट स्तर की थीसिस, शोधकर्ताओं का सम्मेलन, कार्यशाला और सेमिनार, संगोष्ठियों में। इसका राइट आंसर क्या रहेगा, इस क्वेश्चन का right answer option A doctorate स्तर की थीसिस। फिर नेक्स्ट है 87 नंबर प्रश्न, यूजीसी का अर्थ है। यूजीसी का अर्थ क्या है? ऑप्शन यहाँ पर university grants commission, union government council, union government commission, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? Option A university grants commission. ध्यान रखिएगा यूजीसी का फुल फॉर्म क्या है? University grants commission. फिर नेक्स्ट है जेआरएफ का अर्थ है। जेआरएफ का अर्थ है, ऑप्शन यहाँ पर junior research fellowship, junior research function, junior fellowship, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A junior research fellowship. अगला प्रश्न है 89 नंबर, अनुसंधान डैश की प्रक्रिया है। अनुसंधान किसकी प्रक्रिया है? ऑप्शन यहाँ पर प्राथमिक डेटा एकत्र करना, तथ्यों की बार बार खोज करना, समस्याओं की खोज करना, एक समस्या पर रिपोर्ट तैयार करना। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी एक समस्या पर रिपोर्ट तैयार करना। अगला प्रश्न है 90 नंबर, लिटरेचर रिव्यू का उद्देश्य। लिटरेचर रिव्यू का उद्देश्य क्या है? ऑप्शन यहाँ पर परियोजना के बारे में विचार व्याप्त करना, प्राप्त करना, शोध शोध प्रश्न एवं परिकल्पना तैयार करने में मदद मिलती है, डेटा और सामग्री की उपलब्धता के बारे में आइडिया या फिर विचार मिलता है, उपरोक्त सभी। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी उपरोक्त सभी।
फिर अगला प्रश्न है 91 नंबर, भारतीय कला के पुनर्जागरण के प्रमुख लीडर और मार्गदर्शक चित्रकार कौन हैं? भारतीय कला के पुनर्जागरण के, ध्यान रखिएगा, पुनर्जागरण के प्रमुख लीडर और मार्गदर्शक चित्रकार कौन हैं? ऑप्शन यहाँ पर D P Roy Chowdhury, M F Husain, Amrita Shergill और अवनींद्रनाथ टैगोर। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन डी अवनींद्रनाथ टैगोर। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट है 92 नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा औपनिवेशिक काल के दौरान भारत में ब्रिटिश कला के आगमन के साथ शुरू हुआ? भारत में जब अंग्रेजों का आगमन होता है तो कौन सी चीज़ें शुरू हुई? ऑप्शन यहाँ पर mural art, oil painting, miniature, glass painting. इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option B oil painting. ये ऑयल पेंटिंग जो है ये अंग्रेजों की ही then है, यूरोपीय तकनीक है। अगला प्रश्न 93 नंबर, निम्नलिखित में से किसने ऑयल पेंटिंग व यथार्थवादी जीवन पर आधारित पश्चिमी कला में महारत हासिल की, लेकिन चित्रण का विषय भारतीय पौराणिक कथाएं थी? यानी कार्य उसने ऑयल पेंटिंग में किया और बनाया क्या? भारतीय पौराणिक कथाओं से संबंधित चित्र। ऑप्शन यहाँ पर अवनींद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बोस, राजा रवि वर्मा, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी राजा रवि वर्मा। राजा रवि वर्मा ने चित्र तो ऑयल माध्यम में बनाए, लेकिन इनका विषय क्या था? भारतीय पौराणिक कथाएं। अगला प्रश्न है 94 नंबर, सत्यजीत रे द्वारा निर्देशित फिल्म द इनर आई किस कलाकार पर बनी है? सत्यजीत रे की जो फिल्म है द इनर आई यह किस कलाकार पर बनी है? ऑप्शन यहाँ पर विनोद बिहारी मुखर्जी, नंदलाल बोस, रविन्द्रनाथ टैगोर, यामिनी राय। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का right answer option A Vinod Bihari Mukherjee. महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसे ध्यान रखिएगा। अगला है 95 नंबर, जी एन टैगोर की पेंटिंग बंगाल की लोक कला कैसी दिखती है? बंगाल की लोक कला कैसी दिखती है? ऑप्शन यहाँ पर जंगलवादी, भविष्यवादी, घनवादी, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन सी घनवादी। फिर अगला प्रश्न आता है 96 नंबर, भारत माता किस कलाकार की कृति है? भारत माता किस कलाकार की कृति है? ऑप्शन यहाँ पर अवनींद्रनाथ टैगोर, मंजीत बावा और असित सेन, अमृता शेरगिल। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए अवनींद्रनाथ टैगोर। भारत माता एक कृति किसकी है? अवनींद्रनाथ टैगोर की। अगला प्रश्न 97 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा पशु सेंगोल के शिखर पर उपस्थित है? ध्यान रखिएगा, कौन सा पशु सेंगोल के शिखर पर उपस्थित है? ऑप्शन यहाँ पर हाथी, बैल, शेर, चीता। इसका राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन बी बैल। फिर अगला प्रश्न है 98 नंबर, भारतीय शास्त्रीय कला एवं नृत्य के स्रोत नाट्य शास्त्र के रचनाकार कौन है? नाट्य शास्त्र के रचनाकार कौन है पूछा गया है। ऑप्शन यहाँ पर भरत मुनि, कौटिल्य, कश्यप, नारद मुनि। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए भरत मुनि। नाट्य शास्त्र की रचना किसके द्वारा की गई? भरत मुनि के द्वारा। अगला प्रश्न है 99 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा शास्त्र कला और शिल्प से संबंधित है? निम्नलिखित में से कौन सा शास्त्र कला और शिल्प से संबंधित है? ऑप्शन यहाँ पर वास्तुशास्त्र, शिल्पशास्त्र, अर्थशास्त्र, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन बी शिल्प शास्त्र। ध्यान रखिएगा ये कला और शिल्प दोनों से संबंधित है। फिर नेक्स्ट एंड लास्ट प्रश्न हंड्रेड नंबर, निम्नलिखित में से किस पुस्तक में रासलीला का रोमांटिकरण किया गया है? किस पुस्तक में रासलीला का रोमांटिकरण किया गया है? ऑप्शन यहाँ पर भागवत पुराण, भागवत गीता, गीत गोविंद, महाभारत। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन ए भागवत पुराण। ध्यान रखिएगा भागवत पुराण में रासलीला का रोमांटिकरण किया गया है। तो यहाँ पर आपके हंड्रेड प्रश्न समाप्त हुए हैं और अगर आपको किसी प्रश्न में कोई डाउट है तो आप हमसे टेलीग्राम चैनल पर कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में पिन कर दी है। तो वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और इसी प्रकार की अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों ऐसी किसी नई वीडियो के साथ, तब तक आप जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।